नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल है? स्वागत है नई वीडियो में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे मिनरल मिक्सचर के बारे में, जो कि पशुओं के लिए अति ज़रूरी है। तो हम देखेंगे कि कौन सा मिनरल मिक्सचर बढ़िया है, जो कि हमारे जानवर को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा दे सकता है। तो हम कुछ कंपनियों के मिनरल मिक्सचर उठाए हैं, जैसे ये कैमन का एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है रेप्रोमेन ड्राई। तो to manage and stress and repeat breeding के लिए बेटर प्रोडक्टिविटी। तो दोस्तों, ये बहुत ही बढ़िया मिनरल मिक्सचर है, इसमें क्या क्या डाला है सारी बात आज हम डिटेल में पता करेंगे। जो तीन प्रोडक्ट हमने बढ़िया कंपनी के उठाए हैं तो सभी का हम कंपोजिशन देखेंगे किसमें क्या क्या डाला हुआ है। बाकी आप सभी बेहतर जानते हैं कि किसमें क्या डाला है और क्या फ़ायदा रहेगा। तो तीनों का result वैसे तो बढ़िया है, तो हम किसी को गलत नहीं बता रहे, लेकिन कंपोजिशन जानना बहुत ज़रूरी है ताकि आप सही फैसला ले सकें। तो ये 500 ग्राम की पैकिंग में जो हम देख रहे हैं, तो इसमें omega three fatty acid, vitamin A D three and E and metal propionate, zinc, magnesium वगैरह इसमें डाला हुआ है। पच्चीस ग्राम इसकी डोज डेली आप अपनी गाय भैंस को दे सकते हैं। इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम के लिए, चाहे आपका जानवर सही रूप से हीट में नहीं आ रहा, चाहे वो गाभन नहीं हो रहा, चाहे बच्चेदानी कमज़ोर है, तो आप सभी जानते हैं कि कैसे हम इसको दे सकते हैं, किस कंडीशन में। तो चार सौ पैंतीस जो इसका प्रिंट रेट है और 500 ग्राम की पैकिंग में, यानी कि आधा किलो की पैकिंग और 435 का प्रिंट रेट है, और ये 400 के करीब आपको मार्केट में मिलेगा। तो इन्होंने पूरा जो कंपोजिशन है मेंशन नहीं किया किसमें क्या डाला हुआ। तो ये जो दो प्रोडक्ट है बढ़िया कंपनी, एक सी आर एस जीनेक्स कंपनी का बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है, आप इसको जानते हो। दूसरा है रेप्रोमेन ड्राई अनामी फार्मास्यूटिकल कंपनी का। तो ये दोनों ही बढ़िया कंपनी के ये प्रोडक्ट है मिनरल मिक्सचर, आप जो भी आपके एरिया में हो आप उसको यूज कर सकते हैं। तो जो मिनरल विटामिन की कंपोजिशन है वो हम इसमें देखेंगे। तो दोस्तों ये सी आर एस और ये है रिसाइक्लोमेन, चलेटेड रिसाइक्लोमेन, ये डेढ़ किलो की पैकिंग है और ये वन के जी की पैकिंग है, और वो आधा किलो की पैकिंग थी तो जो कैमन का प्रोडक्ट था। तो ये देखो, ये एक के जी की पैकिंग है और दूसरी है जो डेढ़ के जी की पैकिंग है। तो हम सारी कंपोजिशन इसमें देखेंगे क्या क्या इसमें डाला हुआ। ये दोनों ही प्रोडक्ट बढ़िया हैं, जो साइक्लोमेन का result है वो भी बहुत बढ़िया है। तो इसमें हम देखेंगे सामने सबसे ऊपर वन के जी की में इसे कंटेन है जो डाला हुआ विटामिन ए बारह लाख आई यू, तो बारह लाख इसमें विटामिन आई यू डाला हुआ है। विटामिन डी थ्री है दो लाख चालीस हज़ार। तो आप देख सकते हो बारह लाख विटामिन ए और डी थ्री है जो दो लाख चालीस हज़ार। तो हम दूसरे जो सी आर एस है उसमें भी देखेंगे विटामिन ए जो कि सामने आप देख रहे हो विटामिन ए थोड़ा सा धुंधला है, विटामिन ए पाँच लाख पच्चीस हज़ार, उसमें बारह लाख है, इसमें पाँच लाख पच्चीस। विटामिन डी थ्री इसमें इसमें विटामिन डी थ्री आप देखो दो लाख चालीस हज़ार है और इसमें विटामिन डी थ्री है जो बवंजा हज़ार पाँच सौ। तो इसमें बहुत ही बड़ी मात्रा में जो डाले हुए हैं। तो विटामिन ई है जो इसमें एक सौ सतासी पॉइंट पाँच एम जी, विटामिन ई एक सौ सतासी पॉइंट पाँच एम जी, विटामिन ई इसके में ढाई सौ ग्राम आई यू है। निकोटिनामाइड वन ग्राम है इसमें इसमें हम देखेंगे निकोटिनामाइड साढ़े सात सौ एम जी है। तो तकरीबन तकरीबन जो भी इसमें कंपोजिशन है वो साइक्लोमैन में जो सी आर एस से बहुत ही ज़्यादा है। तो जब भी आपके प्रोडक्ट देखो तो ऐसे कंपोजिशन मिला लिया करो। जो सी आर एस का result भी हमने इसको भी यूज़ किया है, इसका result भी बहुत बढ़िया है। और जो रिसाइक्लोमैन है इसको भी हमने बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया है, इसका result भी बहुत ही बढ़िया है। तो कॉपर कोबाल्ट भी इसमें है, जैसे कि पैंतालीस सौ है इसमें कॉपर, तो जो रिसाइक्लोमैन है उसमें कॉपर है पाँच ग्राम, आप देख सकते हो कॉपर है इसमें पाँच ग्राम। तो ये डेढ़ के जी की पैकिंग है, लेकिन वन के जी में ये कंटेन है। तो दोनों में वन के जी में क्या क्या डाला हुआ है ये हम आपको बता रहे हैं। result दोनों को बढ़िया है। तो किस कंडीशन में आप अपने जानवर को दे सकते हैं, यानी कि आपका जानवर कई बार साइलेंट हीट में है, थोड़ी बहुत ही तारे छोड़ रहा है, खुल के हीट में नहीं आ रहा है, चाहे का जानवर हीट में आ रहा है लेकिन गाभन नहीं हो रहा, किसी कारण आपका जानवर दूध फैट कम कर रहा है। इसका तीन सौ निन्यानवे है, यानी कि चार सौ तीन सौ निन्यानवे इसका प्रिंट रेट है। इसका है चार सौ बीस, ये डेढ़ सौ के डेढ़ के जी का चार सौ बीस का है, उसका थ्री डबल नाइन यानी कि चार सौ का वो वन के जी है। तो रिसाइक्लोमैन आपको सस्ता भी पड़ेगा। तो आप और भी किसी प्रोडक्ट के साथ मिला के देख लो, रिसाइक्लोमैन जो कि नामी फार्मास्यूटिकल कंपनी का प्रोडक्ट है, आपको सस्ता पड़ेगा। तो आपका पशु गाभन नहीं हो रहा, हीट में नहीं आ रहा, सभी समस्या को ये ठीक करता है। तो डोज की हम बात करें, जो ये कैमन का रेप्रोमेन ये प्रोडक्ट है, तो आप 25 ग्राम डेली बीस इक्कीस दिन लगातार अपनी गाय है भैंस है उसको दे सकते हैं। और जो दूसरा प्रोडक्ट है जिसका नाम है सी आर एस, तो ये भी तीस से पचास ग्राम डेली आप अपने जानवर को दे सकते हैं। और जो तीसरा प्रोडक्ट है रिसाइक्लोमेन, तो वो भी आप तीस से पचास ग्राम डेली अपने जानवर को दे सकते हैं। तो दोस्तों फ़ायदे मैं आपको बता दूंगा, minral muxture तो आप सभी जानते हो कि आपके पशु का सही रूप से हीट में ना आना, चाहे साइलेंट हीट हो, चाहे थोड़ी बहुत ही तारे दे रहा है, चाहे खुल के रिंग नहीं रहा, कई बार आपका जानवर हीट में आ रहा है लेकिन वो गाभन नहीं हो पा रहा, तो ये सामने देखिए साइक्लोमेन डेढ़ के जी, तो ये तीस से पचास ग्राम आप ये भी दे सकते हो। तो ये लगातार आपको डालना है तो आपका जानवर सही रूप से हीट में गाभन भी हो जाएगा। कई बार मौसम की वजह से आपके जानवर दूध कम हो गया, फैट कम हो गया तो वो भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। कई बार मौसम की वजह से हरा चारा गंदा वगैरह डालने की वजह से आपका जानवर का पेट ख़राब हो जाता है, उसका जो डाइजेस्टिव प्रॉब्लम है वो अनबैलेंस हो जाता है, ठीक नहीं रहता। कई बार डायरिया होगा, कई बार सख्त हुआ करने लग जाता है। तो ये सारी मुसीबतें हैं वो इस प्रोडक्ट से हल हो जाएगी। ना ही आपके जानवर कोई कापर की कमी होगी, ना ही मैग्नीज की, ना ही कैल्शियम की, तो ना पोटाशियम की। सभी विटामिन और मिनरल इसमें जो ज़रूरी तत्व हैं पशु को देने के लिए तो इसमें डाले हुए हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और जो किसान भाई चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके और आपका फ़ायदा हो सके। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।